तो अभी हमारा नेक्स्ट टॉपिक है dollar not operator. Okay, dollar not operator में हम बेसिकली एक ही कंडीशन लिखते हैं। ओके, एंड जो हम कंडीशन लिखेंगे हमें उसका एग्जैक्ट अपोजिट आउटपुट मिलने वाला है। ठीक है, अगर हम लिखेंगे कि field is less than equal to ten, okay, तो ये क्या करेगा कि हमें ऐसे आउटपुट रिटर्न करेगा जिसका field is greater than ten रहेगा। ओके, मतलब मीन्स जो भी हम लिखेंगे उसका एग्जैक्ट हमें अपोजिट आउटपुट मिलने वाला है। ठीक है, तो आते हैं डेफिनेशन की तरफ। The returns document where the query does not match. And the second point is the dollar not operator is a logical query operator that perform a logical not operation on a specified expression and select document that do not match the expression. And the third point is this includes a document that do not contain the field. ठीक है, आते हैं हम सिंटेक्स की तरफ। सिंटेक्स काफ़ी सिंपल है, हमें केवल लिखना है D B dot collection dot find, okay, and round bracket curly braces, and उसके बाद हमें लिखना है field colon, and after that हमें एक और कर्ली ब्रेसेस यूज़ करना है, उसके अंदर हमें लिखना है डॉलर not colon और जो हमारा एक्सप्रेशन रहेगा हमें एक्सप्रेशन लिखना है। ठीक है, तो मैं जाता हूँ अपने मोंगो सेल पे एंड मैं तीन चार query लिख के दिखाता हूँ आप लोग को। तो मैं लिखता हूँ D B dot employees dot find. Okay, तो यहाँ पे मैं एक कलेक्शन यूज़ कर रहा हूँ फाइंड करके, एंड उसके अंदर टोटल टेन डॉक्यूमेंट्स हैं और जो हमारा कलेक्शन का फॉर्मेट है वो कुछ इस तरीके से है, आप लोग एक बार देख सकते हो। ये उसका स्ट्रक्चर है, मैंने सेम ही वैल्यू हर डॉक्यूमेंट में इंसर्ट किया है। ओके, तो मैं अभी एक, एक query लिखता हूँ कि जिसका सिटी जिसका city is equal to Mumbai हो। ओके, तो मैं लिखता हूँ D B dot employees dot find round bracket curly braces, ठीक है, एंड इसके बाद मुझे लिखना है जिसका city, and after that मैं यहाँ पे मैं कर्ली ब्रेसेस यूज़ कर रहा हूँ और मुझे यहाँ पे यूज़ करना है dollar not operator, okay, and colon लगा के मुझे एक और ब्रैकेट्स यूज़ करना है एंड उसके अंदर मुझे लिखना है डॉलर is equal to, मैंने निकालता है जिसका सिटी is Mumbai, ठीक ठीक है, तो मैं लिखता हूँ सिटी मुंबई, एंड जैसे मैं एंटर करूँगा तो मुझे ऐसे ऐसे डॉक्यूमेंट्स मिले रहेंगे जिसका सिटी मुंबई नहीं हो और बाकी के जितने भी डॉक्यूमेंट्स रहेंगे मेरे कलेक्शन के अंदर वो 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 डॉक्यूमेंट्स मुझे रिटर्न कर दिया होगा। ओके, तो आप लोग देख सकते हो इसका सिटी पालघर था एंड इसका सिटी पुणे है, ये वाले डॉक्यूमेंट का सिटी पालघर है एंड ये वाले डॉक्यूमेंट का सिटी पुणे है एंड ये वाले डॉक्यूमेंट का भी सिटी पुणे है एंड ये वाले डॉक्यूमेंट का सिटी पालघर है एंड ये वाले डॉक्यूमेंट का सिटी पालघर है। ओके, बेसिकली मुझे आ, मैंने लिखा था city is Mumbai, okay, and उसके पहले मैंने लगाया था डॉलर not operator. तो डॉलर not operator क्या करता है कि जो हम लिखेंगे वो फाइंड नहीं करेगा, बाकी के जितने डॉक्यूमेंट्स हैं वो उतने डॉक्यूमेंट्स को रिटर्न कर देता है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे कंडीशन लिखूँ, मैं लिखता हूँ कि salary is greater than and equal to पचास हज़ार, ओके, या, या तो एटी थाउजेंड लिखता हूँ, ठीक है। मैं तो मैं लिखता हूँ D B dot collection dot find and round, round bracket curly braces, ठीक है। एंड आफ्टर दैट मैं यहाँ पे लिखता हूँ, सबसे प-, सबसे पहले मुझे किस फील्ड के ऊपर वर्क करना है तो मुझे वो फील्ड लिखना है। तो मेरा यहाँ पे फील्ड है salary, okay, and after that एक कर्ली ब्रेसेस एंड उसके अंदर मुझे यूज़ करना है डॉलर नॉट एंड उस, उसके बाद एक और कर्ली ब्रेसेस, ठीक है। एंड उसके बाद मुझे लिखना है कि जिसका सिटी, अरे जिसका salary is greater than equal to eighty thousand है, ओके। तो यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा dollar G T E operator and मैं लिखूँगा एटी थाउजेंड। जैसे ही मैं एंटर करूँगा तो मुझे ऐसे ऐसे डॉक्यूमेंट्स मिलेंगे, मिलेंगे जिसकी salary is less than equal to eighty thousand है, ओके। तो आप लोग देख सकते हो इसकी सैलरी फोर्टीन थाउजेंड है एंड इसकी सैलरी सेवनटीन थाउजेंड है एंड इसकी सैलरी ट्वेंटी एट थाउजेंड है, इसकी सैलरी फिफ्टी नाइन थाउजेंड है, इसकी सैलरी सिक्सटीन थाउजेंड है एंड ये वाले डॉक्यूमेंट की सैलरी ट्वेंटी टू थाउजेंड है, सैलरी थर्टी थाउजेंड है, फोर्टी थाउजेंड है, ओके। तो मुझे ऐसे ऐसे डॉक्यूमेंट्स मिले हैं जिसकी salary is less than equal to eighty thousand है, ओके। तो जो भी हम लिखेंगे वो एग्जैक्ट अपोजिट वर्क करता है, ओके। अगर मैं यहाँ पे करूँ D B dot employees dot find और यहाँ पे मैं फाइंड कर रहा हूँ कि जेंडर एफ यानी फीमेल, ओके। तो यहाँ पे मैं curly round bracket curly braces, ठीक है। एंड उसके बाद सबसे पहले मुझे लिखना है कि किस फील्ड के साथ मुझे काम करना है, वर्क करना है, तो मैं लिखता हूँ gender and after that curly braces, after that dollar not, okay. And यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि डॉलर इक्वल टू एफ यानी फीमेल एंड जैसे मैं एंटर करूँगा तो मुझे ऐसे ऐसे डॉक्यूमेंट मिल गए रहेंगे जिसका जेंडर मेल रहेगा, ओके, यानी एम रहेगा। तो आप लोग देख सकते हो जेंडर एम है, जेंडर एम, एम है, इसका भी एम है एंड इसका भी एम है एंड इसका भी एम है एंड ये वाले डॉक्यूमेंट का भी जेंडर एम है, ओके। तो मैं एक काम करता हूँ, मैं अभी एक वर्क करता हूँ एम्बेडेड डॉक्यूमेंट के साथ, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ कि जिसका reporting manager is less than and equal to one zero four हो, नहीं सीधा, uh, सीधा greater than equal to one zero four हो, ओके। तो ये क्या करेगा, मुझे is less than equal to one zero four देगा, राइट। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ, अभी मेरे को बेसिकली मैं यहाँ पे वर्क कर रहा हूँ एम्बेडेड डॉक्यूमेंट के साथ, ठीक है। तो मैं लिखता हूँ D B dot employees dot find round bracket curly braces, ठीक है। एंड सबसे पहले मुझे लिखना है फील्ड का नाम, तो मेरा फील्ड का नाम क्या है, रिपोर्टिंग मैनेजर के अंदर मैनेजर आईडी, ओके। तो अगर हमें एम्बेडेड डॉक्यूमेंट हम यूज़ करते हैं तो सबसे पहले हमें पेरेंट की लिखना, लिखना पड़ता है इन दी डबल कोट्स या तो सिंगल कोट्स। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ reporting M G R dot M G R I D, okay. And after that यहाँ पे मैं लिखूँगा कॉलन कर्ली ब्रेसेस, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं लिखूँगा dollar not operator and after that मैं एक और कर्ली ब्रेसेस लिखूँगा, मैं इसके अंदर लिखूँगा जिसका एम्प्लॉय आई जिसका manager ID is greater than and equal to one zero four हो। ओके, तो मुझे ये ऐसे ऐसे डॉक्यूमेंट्स रिटर्न किया हुआ जिसका मैनेजर आईडी 104 या 104 से लेस होगा। ओके, तो आप लोग देख सकते हो इसका मैनेजर आईडी 101 है एंड इसका मैनेजर आईडी 103 है एंड इसका मैनेजर आईडी 102 है, ये वाले डॉक्यूमेंट का मैनेजर आईडी 101 है। ओके, तो बेसिकली इसने मुझे ऐसे ऐसे डॉक्यूमेंट्स रिटर्न किए हैं जिसका मैनेजर आईडी 104 से लेस हो। ओके, तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर मेरे मेल आईडी में पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Till then bye.